नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी। राजस्थान में जनजातियाँ व उनकी संस्कृति पढ़ रहे थे, इसका भाग दो अपन आज पढ़ेंगे। भाग एक पढ़ चुके हैं। ये REET MAINS में RAJASTHAN G.K का टॉपिक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बढ़िया टॉपिक है। चलते हैं, सर्वप्रथम बात करेंगे अपन सहरिया जनजाति की। सहरिया जनजाति के बारे में बात करेंगे। सर्वप्रथम सहरिया जनजाति के बारे में अपन बात करेंगे, ठीक है। इसका जो मुखिया होता है साथियों, सहरिया जनजाति का जो मुखिया होता है, इसके मुखिया को कोतवाल कहा जाता है। क्या कहते हैं? कोतवाल कहते हैं। जो सहरिया जनजाति का जो मुखिया होता है उसको कोतवाल कहते हैं। क्या कहते हैं? कोतवाल। शहरियों का घास फूस का जो घर होता है उसे टापरी कहा जाता है। शहरियों का जो घास फूस का घर होता है उसे टापरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टापरी। इसके मुखिया को कोतवाल कहा जाता है। बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। टापरी, शहरियों का घास फूस का जो घर होता है उसे टापरी कहते हैं। इनमें एक संस्कार होता है, धारी संस्कार। मृत्यु के तीसरे दिन अस्थियां व राख एकत्र कर पुनर्जन्म का शकुन देकर सीताबाड़ी में बाण गंगा में अस्थि विसर्जन करता है। यानी कि इनमें ये मान्यता है साथियों कि पुनर्जन्म होगा इस व्यक्ति का और इसकी जो अस्थियां हैं वो ये सीताबाड़ी एकत्रित कर लेते हैं। जलाने के बाद में जो अस्थियां वगैरह हैं वो एकत्रित करके सीताबाड़ी में बाण गंगा में विसर्जन कर देते हैं। उसे ये धारी संस्कार कहते हैं। कौन सा संस्कार कहते हैं? धारी संस्कार कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। देखो साथियों, जो जंगलों में पेड़ों पर शहरियों का जो झोपड़ी होती है उसे गोपना कहते हैं। जंगलों में पेड़ों पर मचान नुमा जो झोपड़ी होती है उसे ये क्या कहते हैं? गोपना कहते हैं, गोपना, ठीक है। शहरियों की जो कुल देवी होती है इसे कोड़िया कहते हैं। क्या कहते हैं? कोड़िया। और ये आराध्य देव तेजा जी को मानते हैं, तेजा जी को और वाल्मीकि को। वाल्मीकि को ये अपना आराध्य देव मानते हैं, ठीक है। साथियों देखो, इनमें जो वेशभूषा, जो इनकी वेशभूषा होती है, जो इनका कपड़े पहनने का जो होता है, जो इसमें पुरुष पहनते हैं उसे पंछा कहते हैं। ये कमर पे पहना जाता है। कमर पे पुरुष वस्त्र पहनते हैं उसे पंछा कहते हैं। एक सलूका इनका वस्त्र होता है, पुरुषों का वस्त्र होता है सलूका, इसे भी पुरुष पहनते हैं। और खपटा सिर पर बांधने का इनका वस्त्र होता है खपटा, पुरुष इसको सिर पर बांधते हैं खपटा। और रेजा, शहरियों की जो स्त्रियां होती हैं वो एक प्रकार का विशेष वस्त्र पहनती हैं, उसे रेजा कहते हैं, रेजा कहते हैं। इनमें गोदने की जो प्रथा है वो भी है साथियों। ये क्या होती हैं, जो शहरियों की जो महिलाएं होती हैं, महिलाएं वह गोदना गुदवाती हैं। जैसे चित्र वगैरह मंगवा लेते हैं, जैसे टैटू बोलते हैं ना अपन, तो वो गोदना गुदवाती हैं। लेंगी, गेर नृत्य को ये लोग लेंगी कहते हैं। गेर जो नृत्य करते हैं इसे लेंगी करते हैं, लेंगी कहते हैं। स्त्री और पुरुष ये नृत्य साथ में करते हैं, स्त्री पुरुष दोनों ये नृत्य किया करते हैं। आगे चलते हैं डामोर जनजाति के बारे में। साथियों, जो डामोर जनजाति है ये डूंगरपुर की सीमलवाड़ा पंचायत क्षेत्र की ज़्यादा जनजाति है। ये ये जो जनजाति है ये डूंगरपुर के सीमलवाड़ा पंचायत के क्षेत्र में पाई जाती है। डूंगरपुर में सीमलवाड़ा पंचायत क्षेत्र में ये डामोर जनजाति है जो पाई जाती है। इसके जो मुखिया होता है उसको ये मुखी कहते हैं। मुखिया को क्या कहते हैं? मुखी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है। डामोर जनजाति का जो मुखिया होता है वो मुखी कहलाता है। गहने पहनने का चलन ज़्यादा है साथियों, इनमें गहने खूब पहनते हैं। इनके जो पुरुष होते हैं वो भी महिलाओं के भांति गहने पहनते हैं। इनका एक मेला बढ़ता है, छैला बावसी का मेला, जो गुजरात का प्रसिद्ध मेला है। ठीक है, डामोरों का मेला है। इनका व्यवसाय कृषि व्यवसाय है इनका। इनका जो मुख्य व्यवसाय है वो कृषि है। ठीक है साथियों, इनमें एकाकी परिवार पाया जाता है, इंपॉर्टेंट है। इनमें संयुक्त परिवार की धारणा नहीं है, एकाकी परिवार पाया जाता है। सांसी जनजाति ये भरतपुर क्षेत्र में ज़्यादा पाई जाती है, भरतपुर क्षेत्र की ज़्यादा जनजाति है। घुमक्कड़ जनजाति है, खाना बदोश जनजाति है। खाना बदोश जो शब्द है उर्दू का शब्द है, इसका अर्थ होता है जो घूमती रहती है जनजाति उसे खाना बदोश कहते हैं, यानी घुमक्कड़ जनजाति है ये। जो सांसी जनजाति है भरतपुर की जनजाति है और घुमक्कड़ जनजाति है। विधवा विवाह प्रतिबंध है साथियों, इनमें विधवा विवाह प्रतिबंधित है और अवैध संबंधों पे कठोर दंड है इनके, अवैध संबंधों पे कठोर दंड दिया जाता है। ठीक है, कुकड़ी की रस्म, विवाह के अवसर पर सांसी युवतियां जो होती हैं अपने चारित्र की परीक्षा देती हैं, चारित्रिक परीक्षा देती हैं, चरित्र की परीक्षा देती हैं, जिसे कुकड़ी की रस्म कहते हैं। ठीक है, कुकड़ी की रस्म ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार पूछा भी गया है। कुकड़ी की रस्म होता क्या है? तो विवाह के अवसर पर सांसी युवती द्वारा दी गई चारित्रिक परीक्षा कुकड़ी की रस्म कहलाती है। कथोड़ी जनजाति उदयपुर की जनजाति है, उदयपुर की जनजाति है। वैसे ये जो मूल जनजाति है महाराष्ट्र की है। मूल कहाँ की है? महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र की जनजाति है ये मूल। ठीक है, इनका जो मुखिया होता है उसको भोपा कहते हैं। भोपा पूछा गया प्रश्न है। इनका जो मुखिया होता है उसको भोपा कहते हैं। इनकी घासनुमा झोपड़ी होती है उसे खोलरा कहते हैं। घासनुमा झोपड़ी होती है उसे खोलरा कहते हैं। कथोड़ी महिलाओं की मराठी अंदाज की साड़ी होती है उसे फड़का कहते हैं। मराठी अंदाज की साड़ी को क्या कहते हैं? फड़का। प्रिय पेय इनका जो होता है शराब होता है, शराब इनका प्रिय पेय है साथी।
प्रिय पेय क्या है इनका? शराब है। शराब इनका जो है वो इनका प्रिय पेय होता है साथियों, कथोड़ी जनजाति का जो, ठीक है। इनके जो आराध्य देव, आराध्य देव हैं वो कंसारी माता है, भारी माता है, डूंगर देव हैं, वाद देव हैं और गाग देव हैं। ठीक है, कंसारी माता, भारी माता, डूंगर देव, वाद देव और गाग देव। ठीक है, वाद्य यंत्र भी बजाते हैं साथियों ये। कुछ वाद्य यंत्रों के नाम हैं यहाँ पे तारपी, ठीक है, घोरिया, पखरी और भालीसर। ठीक है, तारपी, घोरिया, पखरी और भालीसर नाम के वाद्य यंत्र भी ये बजाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं कंजर जनजाति पे। हाड़ौती क्षेत्र की जनजाति ये ज़्यादा है। कंजर जनजाति जो है हाड़ौती क्षेत्र में ज़्यादा पाई जाती है। ये कोटा झालावाड़ वाले क्षेत्र में ज़्यादा पाई जाती है ये जनजाति। इनके मुखिया को पटेल कहा जाता है, पटेल कहा जाता है इनके मुखिया को। साथियों देखो, दरवाजे कभी बंद करके नहीं सोते हैं, यानी इनके दरवाजे बंद नहीं होते हैं। ठीक है, एक इनमें होता है हाकम राजा का प्याला। ये जब हाकम राजा का प्याला पी लेते हैं तो झूठी कसम नहीं खाते हैं। क्या नहीं खाते हैं? झूठी कसम नहीं खाते हैं। हाकम राजा का प्याला पीने के बाद में ये झूठी कसम नहीं खाते हैं। मृत्यु संस्कार, इनके शव को गाड़ा जाता है और शव के जो मुंह होता है उसमें शराब की बूंदें डाली जाती हैं। ठीक है, पाती मांगना, इनमें पाती मांगना भी है। ये जब चोरी डकैती करते हैं तो अपने जो देवता हैं उनसे आशीर्वाद लेते हैं, इसे पाती मांगना कहते हैं। इनकी जो, जो बालाएं हैं वो चक्री नृत्य करती हैं। धाकड़े नृत्य, घोड़ी नृत्य और लहरी नृत्य भी इनमें प्रसिद्ध हैं। चक्री नृत्य, धाकड़े नृत्य और घोड़ी नृत्य और लहरी नृत्य भी इनमें प्रसिद्ध है। ठीक है साथियों, ये अपन मुख्य मुख्य जो जनजातियां हैं इनके बारे में अपन ने पढ़ लिया है, मेन मेन बातें पढ़ ली हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पहला वीडियो अवश्य देखें। धन्यवाद।